हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं एक न्यू रेसिपी। पर उससे पहले आपने अभी तक मेरे चैनल GOYAL KITCHENRECIPES को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल सके। नाउ आज हम मैंने बनाए हैं आपके लिए नई रेसिपी लेकर आए हैं, वो है Rajma. Rajma बनाए हैं तो ऑब्वियसली मैंने चावल भी बनाए हैं क्योंकि rajma चावल के बिना अधूरे हैं, इसलिए आज हम लेकर आए हैं rajma chawal. मैंने Rajma को धो लिया है। धोने से इसका जो हल्का सा कलर होता है ना वो निकल जाता है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। जो मैंने ये बर्तन लिया है ना इसे हम फुल कर देंगे पानी से, क्योंकि Rajma फूलता है तो पानी कम हो जाता है। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी यानी एक पिंच Baking soda और इसे मिक्स कर देंगे और हम इसे रात भर के लिए फूलने के लिए रख देंगे और इसे ढक देंगे एक प्लेट से। देखिए मैंने इसे बॉईल भी कर लिया है। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला था और हम आपको दिखाते हैं कितने अच्छे से बॉईल हो गए। और देखिए अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब हम लेंगे एक बोल और इसमें Rajma अलग निकाल देंगे और जो इसका पानी है इसे भी हम फेंकेंगे नहीं, इसे भी एक अलग बोल में अलग रख लेंगे, क्योंकि जब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे ना तो पानी हम यही यूज करेंगे, हमें इसे फेंकना नहीं है। इसे भी हम अलग बोल में निकाल के रख लेंगे। देखिए मैंने पानी और Rajma दोनों को अलग अलग रख लिया है और यही पानी हमें यूज भी करना है। नाउ अब हमने लिए कुछ अदरक के टुकड़ा, ये लहसुन, दो मिर्च, दो टमाटर और कुछ प्याज थी दो से तीन मीडियम साइज़ की, जिसे मैंने काट लिया है। चलिए जब तक उसे काट लिया है, अब हम चावल को मैंने फूलने के लिए रख दिया था। तो अब हम एक कुकर में पानी लेते हैं और इसे हम जब तक गर्म होने देते हैं और इसमें हम डालते हैं वन स्पून घी या बटर, आप जो भी यूज करते हैं वो डाल दीजिए। मैंने इसमें घी डाला है और अब हम इसमें वही चावल डाल देंगे जो मैंने फूलने के लिए थोड़ी देर रखे थे। इसका पानी मैंने अलग कर दिया और अभी चावल हम इसमें डाल देंगे और इसका ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी आने देंगे। हमें जितना भी चावल हमने लिए ना उसका दूना पानी हमें डालना है। मतलब ऐसे एक कप चावल है तो दो कप पानी डालेंगे, दोगुना पानी डालना है। अब ढक्कन बंद कर देंगे और तीन सीटी ले लेंगे। हमारे चावल बहुत ही अच्छे बन के तैयार हो जाएंगे। ना मैंने लिए एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल।
वैसे मैं रेगुलरली अधिकतर मस्टर्ड ऑयल यूज करती हूँ। देखिए मैंने प्याज, टमाटर इसका पेस्ट बना लिया है और कुछ लिए जैसे लौंग, काली मिर्च, जीरे, एक मैंने इलायची ली हुई है, हींग, दो करी पत्ते और एक मैंने ये लिया है बड़ी इलायची। और देखिए हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ते, जो मैंने सारी चीज़ निकाल के रखी थी एक साथ सभी को डाल देंगे। और स्पैचुला की हेल्प से इसे थोड़ा सा चलाएंगे ताकि जो अच्छे से भुन जाए। अब हम इसमें डालेंगे जो प्याज का पेस्ट बनाया था ना हमने, वही इसमें डालेंगे। और इसे डार्क ब्राउन होने तक हमें इसे भूनना है ताकि अच्छे से भुन जाए। अगर ये कम रहेगा तो मसाले डालेंगे फिर कलर लाइट हो जाएगा। ऐसे ही चलाते हुए हमें इसे अच्छे से तलना है। प्याज को मैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही इसे अच्छे से भूनना है। हम इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। और मैंने एक साइड चावल को भी बनने रख दिया था, तो वो भी मेरे बन के तैयार होने वाले होंगे। rajma chawal सभी को बहुत ही पसंद होता है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक बार ट्राई कीजिए और ज़रूर बताइए कैसे लगे। देखिए मेरी प्याज डार्क ब्राउन हो गई है। अब इसमें डाल रहे हैं मसाले, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें हल्दी डाली है। और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें डालेंगे जो टमाटर का पेस्ट बनाया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसे भी हमें अच्छे से पकाना है। इसे मिक्स करते जाएंगे, ऐसे ही पकाते जाएंगे। और तब तक ये हल्का सा चिपकना बंद कर देना, ऑयल छोड़ने लग जाए, तब तक हमें इसे हल्का सा चलाना है। कम से कम दो मिनट तो हमें चलाना ही है इसे। और ऐसे ही चलाते जाएंगे। मेरे घर में तो rajma chawal सभी को बहुत ही पसंद है। देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे Rajma जो हमने बॉईल किए हुए थे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इसे ऐसे ही कम से कम तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे मिक्स करना है ताकि जो मसाला ऑयल है वो हमारे Rajma में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। ऐसे ही चलाते रहेंगे, तीन से चार मिनट हमें इसे चलाना है। और हम इसमें नमक थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि हमने इसे बॉईल किया था, तो बॉईल करते वक्त थोड़ा सा हमने इसमें नमक डाला था, तो इसमें हम थोड़ा कम डालेंगे नमक। आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें।
मैंने नमक मिक्स कर दिया है। इसे भी अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। हमें पानी इसमें वही यूज करना है जो मैंने बॉईल किया था ना, तो उसे एक मैंने अलग बॉल में निकाल लिया था, तो वही पानी हम इसमें यूज करेंगे। और देखिए हम वही पानी डाल दे रहे हैं, जितना पानी यूज हो उतना ही डालना है। इसमें पानी थोड़ा कम ही डालना है। चलिए जब तक हम देख लेते हैं हमारे चावल बन के तैयार हो गए हैं। देखिए कितने अच्छा और खिला खिला चावल बना है। चलिए मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। कितना सॉफ्ट चावल बन के तैयार हुआ है। तब तक हमारी सब्जी भी अच्छे से उबाल आ गई है सब्जी में। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला और अमचूर। और इसमें हम कुछ ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं करेंगे, फिर भी हम बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाएंगे। इसके लिए मैंने 1 टेबल स्पून अमचूर पाउडर डाला है और हाफ टेबल स्पून Garam masala powder डाला है। इसे मिक्स कर देंगे, थोड़ा 10 सेकंड चलाएंगे और गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। और इसे हल्का सा ठंडा हो जाने के बाद हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो सब्ज़ी ठंडी हो जाएगी। देखिए हल्की सी ठंडी हो गई है सब्ज़ी। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे सर्व करने के लिए। मेरा rajma chawal बनकर तैयार हो गया है। देखिए सब्जी कलर कितना अच्छा आया है और खाने में भी सब्जी उतनी ही टेस्टी है। तो आई होप आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। इसे हम rajma chawal और कुछ सैलेड के साथ इसे सर्व कीजिए। और अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आई हो, थोड़ी सी यूजफुल लगी हो तो इसे ट्राई भी कीजिए। और मेरे चैनल GOYALKITCHENRECIPES को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.